नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं तो ऐसे में कुछ हमको ऐसा खाना चाहिए जो हमारे सेहत के लिए भी सही हो और हमारे शरीर को अंदर से गर्म रखे। तो इसी को देखते हुए मैंने आज ये रेसिपी बनाई है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसको हमने किस तरह से बनाया। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। तो हमने देखिए मूंगफली भून रही हूँ मैं, कढ़ाई रख दी है और उसमें हमने मूंगफली डाल दिया है और धीमी आंच पे इसको हम भूनेंगे और इसको तब तक भूनना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। तो इसको इसी तरह से बराबर से चलाते हुए हम भूनेंगे। जब ये क्रिस्पी हो जाएगा अच्छे से तब हम इसका छिलका उतारेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा। तो जब ये अच्छी तरह से भुना रहेगा तभी इसके छिलके अच्छे से निकलेंगे। तो इसको हमने धीमे फ्लेम इसका कर दिया है और इसको हम बराबर से चलाते हुए भून रहे हैं। और जब ये अच्छी तरह से भून जाएगा तब हम इसको गैस को बंद कर देंगे और इसका हम ठंडा करके इसका छिलका उतारेंगे। तो अब देखिए मूंगफली हमारी भुन चुकी है, इसको हम निकाल लेते हैं और इसी में हम भूनेंगे तिल। तो हमने काला तिल लिया है जो कि ठंड में बहुत ही अच्छा है, ये कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत है। तो आप शुरुआत से ही अगर खाते हैं इन सब चीज़ों को, ठंडी जब शुरू होती है तभी से अगर आप खाना शुरू कर देते हैं तो आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। तो अब तिल को भी हम इसी तरह से भून लेंगे और फ्लेम हमने कम ही रखा है ताकि अच्छे से भुन जाए। अगर कच्चा रह जाता है तिल तो अच्छा नहीं लगता है खाने में, कड़वाहट आती है, तो इसलिए तिल को अच्छी तरह से आप भूनें। तो हमने फ्लेम कम कर दिया है और इसको भी हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। तो अब देखिए ये लगभग भुन चुका है और फ्लेम हमने बंद कर दिया है और उसके बाद भी हम थोड़ा देर इसको इसी पे चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से अच्छी तरह से भुन जाए। और उसके बाद हमने इसको निकाल लिया है और जो बाकी बचा हुआ तिल है उसको भी हम इसी तरह से भून लेंगे। और जब तक हमने इसको तिल को भूना है हमारी मूंगफली ठंडी हो चुकी है। इसको हम इस तरह से हाथ से मसल के और इसका हम छिलका निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ, छिलका मैंने निकाल लिया है और इधर हमने रख दिया है कढ़ाई और कढ़ाई में हमने डाल दिया है करीब आधा कप पानी और इसमें हम डाल देंगे गुड़। और जब इसका पाग अच्छी तरह से बन जाएगा तब हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो हमने एक किलो तिल लिया है और तीन पाव के करीब हमने मूंगफली ली है और तीन पाव के करीब हमने इसमें गुड़ लिया है, क्योंकि हमने एक किलो गुड़ लिया था और पाव भर के करीब हमने इसको बचा लिया है, बाकी तीन पाव हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं और इतने में हमारा बहुत ही अच्छा परफेक्ट बन के तैयार होगा। अब फ्लेम हमने कम कर दिया है और धीरे-धीरे इसी पे ये पहले पिघल जाएगा और जब ये अच्छी तरह से पाग इसके बनेंगे तब ये तिल हम बनाएँगे। अगर आपके पाग अच्छी तरह से नहीं बनते हैं तो यकीन मानिए आपका लड्डू बिखर जाएगा, बिल्कुल भी अच्छे से बनेगा नहीं। इसलिए आप इस बात का विशेष ध्यान दें कि आपके पाग अच्छे से होने चाहिए। मैं जब ये अच्छी तरह से पक जाता है तो मैं इसे पलटा उठाकर और देखती हूँ। जब पतले से लंबे तार इसके उड़ने लगते हैं, बिल्कुल बार की तरह, जो बाल हमारे होता है, हेयर हमारा, सेम उस तरीके से पतला सा उड़ता है, तब समझिए कि अच्छी तरह से हो गया। और अगर आपको वो समझ में नहीं आता तो आप इसको पानी में डाल के देख लें। जब ये अच्छी तरह से गोला बन के लड्डू बन जाता है तब भी समझिए कि आपका ये तैयार हो चुका है। अभी हम इसको धीमी आंच पर ही पका रहे हैं। अच्छी तरह से जब ये पकेगा तब मैं आपको उड़ा कर दिखाऊंगी। अगर कैमरे में दिख गया तो ठीक है, नहीं तो मैं जिस तरह से बता रही हूँ आप उस तरह से करिएगा तो आपका ये अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो इस तरह से बना के जमा भी सकते हैं या लड्डू बनाए, जैसा भी आपको सुविधा हो आप उस तरह से बना सकते हैं। इसलिए ठंडी में इसको बहुत ज़रूरी है खाना, क्योंकि मूंगफली में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन होता है और ये शरीर को गर्म रखता है। और तिल भी वही हाल है कि अंदर से शरीर को गर्म रखता है और बहुत ज़्यादा कैल्शियम इसमें होता है। तो इसको ज़रूर ठंडियों में खाना चाहिए, क्योंकि अगर आप इन सब चीज़ों को ठंडियों में इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आपको ठंड लगने की ज़्यादा संभावना होती है। इसीलिए ये सारी चीज़ें प्रकृति ने हमको दी है कि हम आराम से इन सब चीज़ों को ठंड के सीज़न में खाएं और अपनी सेहत को सुरक्षित रखें। तो अभी देखिए मैं इसको देख रही हूँ इस तरह से पलटे से उठा के, और जब ये पतला पतला सा धा इसमें से उड़ेगा एकदम बाल की तरह, तो आप समझ जाइए कि ये तैयार हो चुका है। तो अभी ये पाग हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका था। हमने इसमें तिल डाल दिया है और मूंगफली भी डाल देंगे और उसके बाद इसमें हम मिक्स करेंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। तो इस अच्छी तरह से पूरे में इसको मिला लेंगे हम और इसको अब हम उतार लेंगे नीचे ताकि अच्छे से मिक्स कर सकें और ठंडा होने पे इसका हम तिल बना सकें। बिल्कुल ठंडा नहीं करना, बस हल्का सा थोड़ा सा, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाएगा तो जम जाएगा। तो इसको गरम गरम ही बनाना पड़ेगा, बहुत हल्का सा गैस से बस हमने उतार लिया है ताकि गैस पे रहेगा तो बनाते समय दिक्कत आएगी। तो इसको हमने नीचे कर लिया है और इसको देखिए हम इस तरह से करके इकट्ठा दबा के रख देंगे ताकि ये जल्दी ठंडा ना हो। अगर ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा तो फिर ये टाइट हो जाएगा और लड्डू बनेगा नहीं। तो इसलिए इसको आप जल्दी जल्दी ही बनाएं। तो अब हमने ले लिया है थोड़ा सा पानी जिसको हम हाथ में लगाएंगे और उसके बाद हम गर्मा गर्म लड्डू तैयार करेंगे। तो देखिए जिस तरह से हम बना रहे हैं आप उसी तरह से बनाएं और बिल्कुल ठंडा ना होने दें, बहुत मामूली सा हल्का सा ठंडा होगा ताकि हाथ आपका जले ना, बस उतना ही। उसके बाद आप इसको सारे लड्डू जल, जल्दी जल्दी बना लें, क्योंकि अगर ये ठंडा हुआ तो ये जम जाएगा, फिर लड्डू का शेप नहीं लेगा। तो अगर आप लड्डू नहीं बनाना चाहते तो इसी तरह से किसी चौड़े बर्तन में आप फैला दें और उसके बाद उसमें कट कर दें। तो हमने देखिए सारे लड्डू बना लिए हैं और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह के एक हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।